नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Study With Raj में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को अवर्गीकृत आंकड़ों का माध्य, माध्यिका तथा बहुलक निकालना बताऊंगा और साथ ही में इसका जो भी बेसिक है वो भी बताऊंगा। तो इसके लिए मेरे वीडियो को एंड तक देखिए और ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ये चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए, ये चैप्टर आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखिए इसमें बीटीसी में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसमें से, और जो है टेट और सुपर टेट में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यानी कि टेट और सुपर टेट में माध्यिका, बहुलक और माध्य इससे संबंधित एक दो नंबर का जरूर आता है, इसलिए आप लोग अभी से इन सभी को क्लियर कर लीजिए। और बीटीसी में तो पूछा ही जाता है। और देखिए जो अभी जो है उनहत्तर हज़ार भर्ती होने वाली है, इसकी जो सुपर टेट हुई थी उसमें भी इससे संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया था, माध्य, माध्यिका और बहुलक और परास में इसमें संबंध का सूत्र पूछा गया था। तो कुल मिलाकर के इस चैप्टर से संबंधित एक दो नंबर का जरूर पूछा जाता है, तो इसलिए आप लोग अभी से इसको क्लियर कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए मैं सिर्फ आप लोगों को अवर्गीकृत आंकड़ों का माध्य, माध्यिका और बहुलक निकालना बताऊंगा। और देखिए वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य, माध्यिका, बहुलक के जो है फार्मूले वो दूसरे होते हैं। तो यहाँ पर जो आपके कोर्स में है सिर्फ वही पढ़ाया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले बात करते हैं समांतर माध्य पर। देखिए जो सांख्यिकी है, सांख्यिकी में जो माध्य होते हैं वो कई प्रकार के होते हैं। तो जो यहाँ पर मेन जो हैं वो है समांतर माध्य, माध्यिका तथा बहुलक, इन्हीं पर यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ में चर्चा करूंगा। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं समांतर माध्य। तो देखिए समांतर माध्य जो होता है वो अंकगणित में जिस मान को औसत कहते हैं उसी को जो है सांख्यिकी में क्या कहते हैं, समांतर माध्य कहते हैं। यानी कि जैसे जो औसत का फार्मूला होता है वो होता है पदों का योग बटे पदों की संख्या, और वही जो है सांख्यिकी में जो है समांतर माध्य का फार्मूला होता है कि पदों का योग बटे पदों की संख्या। तो कुल मिलाकर के समांतर माध्य और औसत एक ही चीज है, यानी कि अंकगणित में जो है वो जो है औसत कहते हैं और सांख्यिकी में उसी चीज को क्या कहते हैं, समांतर माध्य कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए समांतर माध्य का हम फार्मूला लिख लेते हैं। जैसे मान लीजिए समूह में कई संख्याएं दी हुई हैं, जैसे इस तरीके से संख्याएं दी हुई हों, मान लीजिए संख्याएं एक्स वन, एक्स टू और x three dot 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 इस तरीके से एक्स वन तक मान लीजिए एक्स एन तक दी हुई हों, और जो है इनकी पदों की संख्या कितनी दी हुई हो, पदों की संख्या मान लीजिए एन हो, तो फार्मूला इनका क्या होगा। तो देखिए इसका निकालने का फार्मूला क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए समांतर माध्य बराबर फार्मूला होगा समांतर माध्य बराबर देखिए हो जाएगा x one plus x two plus x three plus dot dot dot, यहाँ पर कर लीजिए डॉट डॉट एक्स वन। यहाँ पर देखिए x one plus x two plus x three plus dot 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 x n तक संख्या है यहाँ, तो एक्स एन लिख लेंगे और बटे यहाँ पर कर लेंगे पदों की संख्या यानी कि एन हो जाएगा। तो यहाँ पर कुल मिलाकर के समांतर माध्य बराबर क्या लिख सकते हैं, समांतर माध्य बराबर, तो यहाँ पर देखिए पदों का योग यानी कि यहाँ पर जो है पदों का योग सिग्मा से प्रदर्शित करते हैं, तो यहाँ पर सिग्मा एक्स लिख लेंगे, यानी कि पदों का योग जो होता है योग सिग्मा जो है योग को दर्शाता है, तो यहाँ पर सिग्मा एक्स अपान एन कर लेंगे, तो यही जो है समांतर माध्य का फार्मूला हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो है समांतर माध्य हम इस फार्मूले की सहायता से निकाल सकते हैं। आप लोग ये जान लीजिए, यहाँ पर जो सिग्मा है, सिग्मा जो है वो ग्रीक अक्षर है जो योगफल को दर्शाता है। तो यहाँ पर देखिए एक्स वाले पदों का योगफल ये हो जाएगा और बटे जो है एन हो जाएगा। पुनः एक बार समझ लीजिए कि समांतर माध्य का फार्मूला क्या होता है। तो आप लोग जो है लैंग्वेज में ये जान लीजिए कि पदों का योग बटे पदों की संख्या आपको करना है। जो भी पद दिए हों उनका योग कर लीजिए और फिर उन पदों को गिन लीजिए, जितने पद हों उससे जो है उसका भाग कर दीजिए, वही समांतर माध्य होता है। तो इस प्रकार से बहुत ही आसानी से समांतर माध्य निकाला जा सकता है। अब बात करते हैं माध्यिका। तो देखिए माध्यिका भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें से भी हर बार जो है माध्यिका निकालना है बहुत आसान, लेकिन हर बार जो है टेट और सुपर टेट में माध्यिका से संबंधित एक क्वेश्चन जरूर आता है। तो कुल मिलाकर के यहाँ से अगर आपको माध्यिका निकालना पता चल गया है तो आपको समझ लीजिए टेट और सुपर टेट में एक एक नंबर अनिवार्य रूप से मिलने वाला है। इसलिए यहाँ पर जो है माध्यिका आप लोग अच्छे से समझ लीजिए। देखिए जब आंकड़ों की संख्या विषम हो तब माध्यिका कैसे निकालते हैं और जब आंकड़ों की संख्या सम हो तब कैसे निकालते हैं, दोनों के नियम अलग-अलग हैं, यानी कि दोनों के निकालने का फार्मूला अलग-अलग है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जब आंकड़ों की संख्या विषम हो तब हम जो है माध्यिका कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले हम इसको देखते हैं। तो देखिए जब विषम यानी कि आंकड़े जैसे यहाँ पर इस तरीके से आंकड़े दिए हों तो यहाँ पर इनको गिनेंगे और गिनने पर जित जो संख्या आएगी यानी कि जितने वो पद दिए हैं वो सम और विषम देखना है कि उनकी जो संख्या है वो सम है कि विषम है। तो जैसे मान लीजिए कि उनकी संख्या विषम है तो यहाँ पर उसका फार्मूला क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर लिख लीजिए माध्यिका बराबर माध्यिका बराबर एन प्लस वन अपान टूवें पद का मान, देखिए जब आंकड़ों की संख्या विषम हो तो क्या फार्मूला लगाएंगे, माध्यिका बराबर n plus one upon two पद का मान, यानी कि यहाँ पर जो पदों की संख्या होगी यहाँ पर रखेंगे, उसमें एक जोड़ देंगे और उसको दो से भाग कर देंगे, फिर जितना आएगा वो जो है उस पद का मान क्या हो जाएगा, माध्यिका हो जाएगा। और देखिए यहाँ पर माध्यिका ज्ञात करने में विशेष रूप से एक बात का ध्यान रखना है, यानी कि जो पद दिए होते हैं वो उनको क्या करते हैं, यानी कि जो आंकड़े दिए रहते हैं उनको क्या करते हैं कि उनको सबसे पहले जो है आरोही क्रम में लिख लेते हैं। ये बहुत ज़रूरी रहता है। कुछ स्टूडेंट इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं और ये पॉइंट यानी कि उनको ये फार्मूला तो याद रहता है लेकिन जो है ये पॉइंट भूल जाते हैं कि सबसे पहले उनको आरोही क्रम में भी लिखना रहता है, तब जो है यही गलती कर देते हैं और उनका आंसर जो है आंसर गलत हो जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है कि जो है सबसे पहले जो भी आंकड़े दिए हों उनको आरोही क्रम में लिखना है और उसके बाद फिर माध्यिका निकालनी है। तो यहाँ पर देखिए जो जो है आंकड़ों की संख्या विषम हो तो यहाँ पर ये फार्मूला लगाएंगे, माध्यिका बराबर n plus one upon two पद का मान। और जब आंकड़ों की संख्या सम हो तब फार्मूला देखिए क्या लगाएंगे, तो वो भी आप लोग जान लीजिए। तब उसका फार्मूला होता है माध्यिका बराबर, देख लीजिए माध्यिका बराबर देखिए एक बटे दो एन अपान टूवें पद का मान प्लस हो जाएगा एन अपान टू प्लस वनवें पद का मान। तो ये फार्मूला होता है जब आंकड़ों की संख्या सम हो। तो ये दोनों फार्मूले आपको याद रखना है। जब माध्यिका देखिए, जब आंकड़ों की संख्या विषम हो तो माध्यिका कैसे ज्ञात करेंगे, n plus one upon two पद के मान से, यानी कि इस फार्मूले से। और जब माध्यिका यानी कि जब आंकड़ों की संख्या सम हो तब माध्यिका कैसे ज्ञात करेंगे, तो एक बटे दो, फिर यहाँ पर ब्रैकेट लगाएंगे, एन अपान टूवें पद का मान plus n upon two plus वनवें पद का मान, ये फार्मूला लगाएंगे। तो देखिए इसको शॉर्टकट में भी जो है हल कर सकते हैं। तो अभी मैं जब आगे आप लोगों को क्वेश्चन हल करवाऊंगा तो उसमें बताऊंगा कि इनको शॉर्टकट में कैसे निकालें। तो देखिए जो यहाँ पर विषम में है तो विषम वाला तो शॉर्टकट में ही समझ लीजिए है, लेकिन हो सकता है कि ये जो सम वाला है तो सम वाला फार्मूला आप लोगों को ना याद आए तो उस कंडीशन में आप जो है माध्यिका कैसे निकालोगे, तो वो भी अभी मैं आप लोगों को क्वेश्चन में बताऊंगा। तो चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए क्वेश्चन देखने से पहले अभी यहाँ पर देखिए तीसरा नंबर रह गया है बहुलक या mode, यानी कि जो है इंग्लिश में इसको mode बोलते हैं और जो है हिंदी में क्या बोलते हैं, बहुलक। तो देखिए बहुलक या mode जो होता है वो क्या होता है, तो आप लोग इसको भी जान लीजिए। तो देखिए सांख्यिकीय आंकड़ों में जिस पद की बारंबारता सबसे अधिक होती है उसको क्या कहते हैं, बहुलक कहते हैं। या दूसरे शब्दों में जो है इसको कह सकते हैं कि दिए हुए आंकड़ों में सबसे अधिक बार आने वाले आंकड़े को क्या कहते हैं, बहुलक या mode कहते हैं। या जो पद सबसे अधिक बार आया हो वह बहुलक या mode कहलाता है। कुछ भी इसकी परिभाषा लिख सकते हैं। मैंने आप लोगों को तीन तीन परिभाषाएं बता दिया है। जैसे पहली परिभाषा हो जाएगी कि सांख्यिकीय आंकड़ों में जिस पद की बारंबारता सबसे अधिक हो उसे क्या कहते हैं, बहुलक कहते हैं। अथवा दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि दिए हुए आंकड़ों में सबसे अधिक बार आने वाले आंकड़े को बहुलक या mode कहते हैं। या अन्य जो है शब्दों में कह सकते हैं कि जो पद सबसे अधिक बार आया हो वह बहुलक या mode कहलाता है। तो इस प्रकार से बहुलक या mode भी आप लोगों को पता हो गया। अब देखते हैं क्वेश्चन। तो देखिए पहला नंबर क्वेश्चन है कि एक से दस तक की धनात्मक पूर्ण संख्याओं का समांतर माध्य ज्ञात कीजिए। एक से दस तक की धनात्मक पूर्ण सम संख्याओं का समांतर माध्य ज्ञात कीजिए। तो देखिए समांतर माध्य का फार्मूला आप लोगों को हम बता चुके हैं, लेकिन उससे पहले यानी कि फार्मूला लगाने से पहले हमको ये पता होना चाहिए कि एक से दस तक की धनात्मक पूर्ण सम संख्याएं होती कौन सी हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले लिख लेंगे एक से एक से दस तक की धनात्मक पूर्ण संख्याएं, धनात्मक पूर्ण सम संख्याएं, सम संख्याएं। तो देखिए कौन कौन सी हो जाएंगी यहाँ पर। तो देखिए सम संख्याओं की यहाँ पर बात की गई है और एक से दस के बीच में। तो देखिए पहली सम संख्या हो जाएगी दो, दूसरी हो जाएगी चार, तीसरी हो जाएगी छः और चौथी हो जाएगी आठ। और फिर देखिए यहाँ पर दस तक कहा गया है तो यहाँ पर दस भी ले लिया जाएगा। तो यहाँ पर कुल मिलाकर के पांच सम संख्याएं हैं एक से दस तक की। अब जो है अब इनका समांतर माध्य निकालना है तो यहाँ पर हम समांतर माध्य का फार्मूला लगा देंगे। समांतर माध्य बराबर, समांतर माध्य बराबर, तो देखिए समांतर माध्य का फार्मूला होता है सिग्मा एक्स अपान एन, यानी कि जो है सिग्मा एक्स का मतलब क्या है, पदों का योग। तो देखिए पदों का योग क्या हो जाएगा यहाँ पर, तो इन सभी को जो है जोड़ लेंगे। तो यहाँ पर दो, चार, छः और आठ और दस, इस प्रकार से इनको जोड़ लेंगे। और बटे में देखिए कितनी संख्याएं कुल हैं, तो ये पाँच हैं, तो पाँच से इसको भाग कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए इनको जोड़ेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पर देखिए आठ में दो जोड़ेंगे दस हो जाएगा, दस दस बीस हो जाएगा और छः चार दस यानी कि बीस और दस कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। तो तीस बटे पाँच हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए पाँच से इसको ये तीस को भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच छक्का तीस यानी कि छः आ जाएगा। तो कुल मिलाकर के समांतर माध्य हमारा कितना आ गया, छः, समांतर माध्य बराबर छः। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए समांतर माध्य बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू। देखिए थ्री फोर सिक्स और एक्स का समांतर माध्य पाँच है तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। थ्री फोर सिक्स और एक्स का समांतर माध्य पाँच है, एक्स का मान ज्ञात कीजिए, यानी कि यहाँ पर समांतर माध्य का फार्मूला लगाना है। और यहाँ पर देखिए पद दिए हुए हैं और जो है समांतर माध्य भी दिया हुआ है और यहाँ से देखिए एक्स की वैल्यू हमको निकालनी है तो बहुत ही आसानी से निकाला जा सकता है। तो इसको आप लोग जो है होमवर्क में करना, यानी कि इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना कि इसका आंसर कितना आएगा। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, बीस संख्याओं का समांतर माध्य बारह है, इन संख्याओं का योग क्या होगा। बीस संख्याओं का समांतर माध्य बारह है, इन संख्याओं का योग क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर कुल संख्याएं दी हुई हैं, देखिए कुल संख्याएं कितनी दी हुई हैं यहाँ पर लिख लेंगे, कुल संख्याएं बराबर, कुल संख्याएं बराबर। तो देखिए कुल संख्या यहाँ पर कितनी दी गई हैं, बीस, और जो है समांतर माध्य भी दिया हुआ है तो यहाँ समांतर माध्य लिख लेंगे, समांतर माध्य बराबर, समांतर माध्य बराबर कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। और हमको निकालना क्या है, संख्याओं का योग निकालना है। तो देखिए यहाँ से अगर चाहें तो अब संख्याओं के योग का डायरेक्ट फार्मूला लगा लें और चाहें तो समांतर माध्य का फार्मूला लगा करके और फिर जो है उससे संख्याओं के योग का फार्मूला व्युत्पन्न कर लें। तो यहाँ पर मान लीजिए कि हमको संख्याओं के योग का डायरेक्ट फार्मूला नहीं पता है तो हम यहाँ पर यही समांतर माध्य वाला फार्मूला लगाते हैं। समांतर माध्य बराबर, समांतर माध्य बराबर पदों का योग बटे पदों की संख्या, सबको पता हो गया है, पदों का योग बटे पदों की संख्या, पदों की संख्या। तो देखिए यहाँ पर पदों का योग कितना दिया हुआ है, तो देखिए पदों का योग हमको निकालना है तो इसको ऐसे ही रहने देंगे, पदों का योग या संख्याओं का योग भी लिख सकते हैं, तो इसको ऐसे ही रहने देंगे। और पदों की संख्या देखिए कितनी दी हुई है, बीस, तो यहाँ पर बीस लिख देंगे। और समांतर माध्य कितना दिया हुआ है, बारह दिया हुआ है, तो इसको ऐसे ही लिख देंगे। अब यहाँ से देखिए तिर्यक गुणा कर देंगे, तो यहाँ पर देखिए पदों का योग कितना आ जाएगा, पदों का योग बराबर देखिए बारह का बीस से गुणा हो जाएगा, तो यहाँ पर बीस गुणे बारह लिख लेंगे। अब यहाँ पर बारह से बीस का गुणा होगा तो देखिए बारह दुन्ना चौबीस हो जाएगा और एक जीरो आगे लग जाएगा, तो इस प्रकार से 240 आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए पदों का योग हमको ज्ञात करना था, यानी कि संख्याओं का योग ज्ञात करना था, तो यहाँ पर संख्याओं का योग कितना आ जाएगा, 240 आ जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, आंकड़ों 10, 15, 19, 16, 12, 14 और 11 की माध्यिका ज्ञात कीजिए। देखिए अभी तक आप लोग समांतर माध्य के क्वेश्चन कर रहे थे, अब यहाँ पर जो है जो है माध्यिका आप लोगों को निकालना है कि आंकड़े अगर दिए हों तो उनकी माध्यिका कैसे ज्ञात करेंगे। तो देखिए यहाँ पर आंकड़ों की सबसे पहले क्या देखेंगे, संख्या कितनी है, और इनको सबसे पहले हम क्या करेंगे, आरोही क्रम में लिख लेंगे। तो सबसे पहला काम आरोही क्रम वाला कर लीजिए। आंकड़ों को आरोही क्रम में लिखने पर यहाँ पर लिखेंगे आंकड़ों को आंकड़ों को आंकड़ों को आरोही क्रम में लिखने पर, आरोही आरोही क्रम में लिखने पर, आंकड़ों को आरोही क्रम में लिखने पर, तो देखिए आरोही क्रम में आंकड़ों को लिखेंगे तो देखिए सबसे छोटी संख्या दस है तो दस हो जाएगी, फिर ग्यारह है तो ग्यारह हो जाएगी, फिर देखिए बारह है बारह हो जाएगा, फिर यहाँ पर देखिए बारह के बाद फिर कितना है चौदह है तो चौदह लिख लेंगे, और फिर जो है पंद्रह है पंद्रह लिख लेंगे, और फिर सोलह है सोलह लिख लेंगे, और फिर जो है उन्नीस है उन्नीस को लिख लेंगे। तो इस प्रकार से आंकड़ों को सबसे पहले हम आरोही क्रम में लिख लेंगे और उसके बाद अब यहाँ पर माध्यिका का फार्मूला लगाएंगे। और माध्यिका का फार्मूला लगाने से पहले अभी एक चीज़ और आप लोगों को ज्ञात करनी है कि ये पद कितने हैं उनको भी यहाँ पर लिख लेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे कुल आंकड़ों की संख्या बराबर, कुल कुल आंकड़ों की संख्या बराबर, कुल आंकड़ों की संख्या जिसको n बोलते हैं, तो यहाँ पर n बराबर कितना हो जाएगा, तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो यहाँ पर सात लिख लेंगे। तो देखिए आंकड़ों की संख्या कितनी हो जाएगी, सात हो जाएगी। अब देखना है सात सम है कि विषम है, तो देखिए सात दो से नहीं कट रहा है, इसका मतलब क्या है, विषम है। तो यहाँ पर जो है हम विषम वाला फार्मूला लगाएंगे। तो देखिए माध्यिका बराबर विषम वाला फार्मूला क्या होता है, वो फार्मूला यहाँ पर लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए जो है विषम वाला फार्मूला होता है n प्लस वन अपान टूवें पद का मान, टूवें पद का मान। तो यहाँ पर देखिए n प्लस वन का मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर n सात है और वन इसमें जोड़ देंगे और बटे में दो कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए कितना हो जाएगा, सात एक आठ हो जाएगा और बटे में दो हो जाएगा। अब आठ को दो से भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। और यहाँ पर चौ जो है चारवें पद का मान जो है क्या हो जाएगा, चारवें पद का मान, यानी कि चौथा जो पद है यहाँ पर वो कौन सा है वो हमको देखना है, वही क्या हो जाएगा, जो है माध्यिका हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार, तो यहाँ पर देखिए चौथा पद क्या है, चौदह है। तो यहाँ पर माध्यिका बराबर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर माध्यिका बराबर हो जाएगा, देखिए माध्यिका बराबर हो जाएगा चौदह, और यही हमारा जो है क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो है बहुत ही आसानी से माध्यिका को निकाल सकते हैं। एक बार जो है अच्छे से आप लोग और समझ लीजिए। देखिए यहाँ पर सबसे पहले जो भी आंकड़े दिए हों उनको क्या करेंगे, आरोही क्रम में लिख लेंगे, और आरोही क्रम में लिखने के बाद फिर कुल आंकड़ों की संख्या को देख लेंगे कि वो संख्या क्या है। तो यहाँ पर देखिए कुल आंकड़ों की संख्या यहाँ पर जो भी आए उसको देखेंगे कि सम है कि विषम है। फिर यहाँ पर देखिए सम और विषम का जब हमको पता चल जाए तो देखिए सम और विषम के दोनों फार्मूले अभी आप लोगों को बता दिए गए हैं। तो यहाँ पर जब संख्या सम आए तो सम वाला फार्मूला लगाएंगे और विषम आए तो विषम वाला फार्मूला लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए संख्या विषम है तो विषम वाला फार्मूला लगा दिए, n plus one upon two में पद का मान। तो देखिए एन बराबर यहाँ पर सात था तो सात रख दिए और प्लस वन कर दिए, अपान टू कर दिए, तो यहाँ पर आठ बटे दो हो गया। अब यहाँ पर जो है चौथे पद का मान आ रहा है, चौथे पद का मान यहाँ से देख लेंगे, एक दो तीन चार, चौथा पद क्या है, चौदह है, तो यहाँ पर माध्यिका चौदह हो जाएगी। तो यही इसका आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस प्रकार के क्वेश्चन किए जा सकते हैं। अब देखते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न आंकड़ों की माध्यिका ज्ञात कीजिए। तो देखिए आंकड़े कौन कौन से दिए हुए हैं, तो यहाँ पर देखिए दिया हुआ है तिरासी, फिर सैंतीस है, फिर सत्तर है, फिर उनतीस है, फिर पैंतालीस है, तिरसठ है, इकतालीस है, सत्तर है, तीस है और चौवन है। ये आंकड़े दिए हुए हैं और इन आंकड़ों की हमको क्या करना है, माध्यिका निकालना है। तो यहाँ पर वही काम पुनः करेंगे, यानी कि सबसे पहले हम आंकड़ों को आरोही क्रम में लिख लेंगे। तो यहाँ पर जो है लिख लीजिए आंकड़ों का, आंकड़ों को आरोही क्रम में लिखने पर, आंकड़ों को आरोही क्रम में लिखने पर, देखिए आरोही क्रम में लिखेंगे तो देखिए ये क्या हो जाएंगे। सबसे पहले देखिए इसमें सबसे छोटी संख्या उनतीस दी हुई है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम उनतीस को लिखेंगे। आरोही क्रम का मतलब क्या होता है, बढ़ता क्रम। तो यहाँ पर सबसे पहले सबसे छोटी संख्या लिखेंगे उनतीस, और उनतीस के बाद फिर देखिए तीस दिया हुआ तो तीस लिख लेंगे, और तीस के बाद फिर देखिए क्या दिया हुआ है, तो यहाँ पर देखिए तीस के बाद सैंतीस दिया हुआ तो सैंतीस लिख लेंगे, और सैंतीस के बाद फिर देखिए इकतालीस दिया हुआ है, इकतालीस लिख लेंगे, और इकतालीस के बाद फिर देखिए इकतालीस के बाद फिर देखिए पैंतालीस दिया हुआ है, पैंतालीस लिख लेंगे। और पैंतालीस के बाद फिर देखिए चौवन दिया हुआ है, चौवन को लिख लेंगे। और फिर चौवन के बाद देखिए तिरसठ दिया हुआ है तो तिरसठ को लिख लेंगे। और तिरसठ के बाद फिर देखिए सत्तर दिया हुआ है, सत्तर लिख लेंगे। और सत्तर दो बार है इसलिए इसको दो बार लिख लेंगे सत्तर। और उसके बाद फिर देखिए तिरासी दिया हुआ है, तिरासी को इस प्रकार से लिख लेंगे। तो ये आंकड़ों का आरोही क्रम हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर देखिए सत्तर दो बार आया है तो उसको दो बार लिखेंगे, और भी अगर कोई भी संख्या दो बार होती तो दो बार लिख लेते। अब यहाँ से देखिए संख्याओं को गिन लेंगे कि पूरी संख्या हमने नीचे लिखा है कि नहीं लिखा है। तो यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यानी दस ऊपर भी है और दस नीचे भी है, यानी कि हमने पूरी संख्याएं लिखा है। अब क्या करेंगे, अब आंकड़ों की कुल संख्या यहाँ पर लिख लेंगे। आंकड़ों की आंकड़ों की कुल संख्या बराबर, आंकड़ों की कुल संख्या बराबर, तो देखिए आंकड़ों की कुल संख्या कितनी है, दस है, तो यहाँ पर दस लिख लेंगे, यानी कि ये क्या होगा, एन का मान होगा। दस जो होगा वो क्या होगा, एन का मान होगा। तो एन बराबर कितना है, दस है, और ये क्या है, ये सम है। देखिए दस क्या है, सम संख्या है। तो ऊपर जो क्वेश्चन किए थे वो विषम वाला था और ये सम वाला है, तो यहाँ पर सम वाली जो है, यहाँ पर जो है सम वाला फार्मूला लगाएंगे। तो देखिए माध्यिका बराबर फार्मूला लगा देंगे सम वाला, माध्यिका बराबर, तो देखिए सम का फार्मूला होता है एन अपान टूवें पद का मान, एन अपान टूवें पद का मान प्लस एन अपान टू प्लस वनवें पद का मान, वनवें पद का मान बटे क्या हो जाएगा, बटे दो हो जाएगा। देखिए एन अपान टूवें पद का मान plus N upon two plus वनवें पद का मान बटे दो, ये हो जाएगा माध्यिका का फार्मूला जब आंकड़ों की संख्या सम हो तब। तो यहाँ पर एन अपान टूवें पद का मान का मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर एन की जगह पर दस रख देंगे। यहाँ पर देखिए एन की जगह पर क्या हो जाएगा, दस और बटे में दो है, तो यहाँ पर यहाँ पर दस बटे दोवें पद का मान, पद का मान और प्लस में क्या हो जाएगा, यहाँ पर दस बटे दो और प्लस वनवें पद का मान, वनवें पद का मान। अब देखिए यहाँ पर इसके बटे में क्या हो जाएगा, इसके होल बटे में हो जाएगा दो। अब यहाँ से देखिए दस बटे दोवें पद का मान का मतलब क्या हो जाएगा, दस बटे दो का मतलब पाँचवें पद का मान, पाँचवें पद का मान और प्लस में हो जाएगा दस बटे दो प्लस वनवें पद का मान, यहाँ पर देखिए पाँच आ जाएगा और पाँच में एक जोड़ेंगे तो यहाँ पर छठवें पद का मान आ जाएगा, छठवें पद का मान, छठवें पद का मान और बटे में दो हो जाएगा तो बटे में दो लिख देंगे। अब यहाँ पर पाँच का मान देखिए कितना है, पाँचवें पद का मान कितना है, एक दो तीन चार, यहाँ पर देखिए जो आरोही क्रम में लिखे हो वहीं पर देखना है आपको, यहाँ पर नहीं देखना है। तो यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँचवें पद का मान क्या है, तो यहाँ पर देखिए पैंतालीस है तो पैंतालीस लिख लेंगे और प्लस छठवें पद का क्या मान है, तो देखिए छठवें पद का मान है चौवन, तो यहाँ पर चौवन लिख लेंगे और उसके बाद फिर बटे में दो कर लेंगे। अब चौवन और पैंतालीस को जोड़ेंगे तो देखिए चौवन और पैंतालीस को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर पाँच चार नौ और फिर पाँच चार नौ तो निन्यानबे हो जाएगा, निन्यानबे बटे दो हो जाएगा। और फिर यहाँ पर देखिए निन्यानबे बटे दो हो गया। अब दो से इसको भाग करेंगे तो यहाँ पर देखिए कितना हो जाएगा, दो चौको आठ हो जाएगा, दो चौको आठ और उसके बाद दो नौ अट्ठारह हो जाएगा और दो पंचे दस हो जाएगा। तो इस प्रकार से उनचास पॉइंट पाँच आ जाएगा, उनचास पॉइंट पाँच जो है इसकी माध्यिका आ जाएगी। तो इस प्रकार से जो है इस टाइप के क्वेश्चन किए जा सकते हैं। देखिए जो माध्यिका में सम वाले हैं क्वेश्चन, यानी कि जब आंकड़ों की संख्या सम हो तो वो थोड़ा कठिन क्वेश्चन हो जाते हैं, और जो विषम वाले हैं वो आसान है क्योंकि उनमें सिर्फ पदों के जो पदों की संख्या जो है उसमें एक जोड़ करके दो से भाग करना रहता है और जो है तुरंत माध्यिका निकल आती है। लेकिन इसका फार्मूला जो होता है वो थोड़ा कठिन होता है, इसलिए यहाँ पर जो है कैलकुलेशन ज़्यादा करना पड़ता है। लेकिन इसका भी मैं आप लोगों को सरल तरीका बता रहा हूँ, जिससे आप लोगों को जैसे मान लीजिए टेट या सुपर टेट में अगर आपको क्वेश्चन लगाना हो तो वहाँ पर आराम से आप लगा सकते हैं। और बीटीसी में भी अगर आपको हल करके दिखाना नहीं, सिर्फ बहुविकल्पीय में क्वेश्चन को टिक करना है तो ये वहाँ पर भी आप इसका यूज कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है शॉर्टकट में कि आंकड़ों को आरोही क्रम में कर लेना है और आरोही क्रम में करने के बाद फिर देखिए संख्याओं को गिन लेना। अगर वो संख्याएं सम हैं तो सम में क्या करेंगे, देखिए आधी संख्याओं को इधर छोड़ देंगे और आधी संख्याओं को इधर छोड़ देंगे और बीच में जो दो संख्याएं बचें तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर चार संख्याएं इधर छोड़ दें अगर और चार संख्याएं इधर छोड़ दें तो बीच में देखिए दो संख्याएं यहाँ पर पैंतालीस और चौवन बच रहा है, तो इनको जोड़ करके और दो से भाग कर दीजिए तो वही क्या हो जाएगी, माध्यिका हो जाएगी। तो सम संख्याएं हों तो इसमें क्या करते हैं कि जब आंकड़ों की संख्या सम हो तो सबसे पहले जो है उनको आरोही क्रम में लिख करके और फिर उसमें से देखते हैं कि कौन से बीच में दो संख्या आ रही हैं, उनको जोड़ करके दो से भाग कर देते हैं और फिर जो आता है वही क्या हो जाता है, माध्यिका हो जाता है। ये विशेष रूप से याद रखना, ये शॉर्टकट तरीका है और बाकी अगर फार्मूले के हिसाब से करोगे तो आपको इसी तरीके से करना पड़ेगा। और यहाँ पर भी आप चाहें तो अगर फार्मूला याद ना आ रहा हो तो यहाँ पर माध्यिका बराबर और डायरेक्ट आप इस तरीके से यहाँ से इतना क्वेश्चन केवल हल कर दीजिए, तब भी आपको पूरे नंबर मिलेंगे। यानी कि इतना काम आप ना कर पाओ, यानी कि फार्मूला ना लगा पाओ, तो यहाँ पर माध्यिका बराबर डायरेक्ट आप करिए पैंतालीस प्लस चौवन बटे दो और फिर यहाँ पर निन्यानवे बटे दो लिख करके इस तरीके से सॉल्यूशन दिखा दीजिए, आपको पूरे नंबर मिलेंगे। लेकिन अगर आपको ये फार्मूला आता है, आप इस तरीके से कर रहे हो तो और अच्छी बात है। तो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न आंकड़ों की माध्यिका ज्ञात कीजिए। तो देखिए यहाँ पर ये दो जो है सवाल दिए हुए हैं, इनकी माध्यिका ज्ञात करनी है। तो ये आप लोग जो है होमवर्क में करना दोनों सवाल और इनके जो है आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना। देखिए यहाँ पर जो है दो क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए आंकड़े क्या क्या दिए हैं, पच्चीस, इक्कीस, सत्रह, सोलह, उन्नीस, तेईस, अट्ठारह, पच्चीस, पंद्रह, बाईस और सत्ताईस। ये पहला क्वेश्चन हो जाएगा। और दूसरा है देखिए सत्रह, आठ, दस, अट्ठारह, फिर चार है, फिर नौ, सोलह, नौ, तेरह और पाँच। ये दो जो है आंकड़े दिए हुए हैं और इनसे जो है क्या करना है, इनसे माध्यिका निकालना है और इनके आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, बारह बारह तेरह बारह दस का बहुलक बताइए। तो देखिए बहुलक ज्ञात करना तो बहुत ही आसान होता है। तो यहाँ पर देखिए ये आंकड़े दिए हुए हैं और इनमें से बहुलक बताना है। तो देखिए इसमें भी सबसे पहले हमको अगर सिस्टमेटिक ढंग से अगर लगाना है, चाहे तो आप यहाँ से देख करके डायरेक्ट बहुलक बता सकते हैं, लेकिन अगर आपको सिस्टमेटिक ढंग से क्वेश्चन को लगा करके दिखाना है तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आंकड़ों को आरोही क्रम में यहाँ भी लिखना पड़ेगा। तो यहाँ लिख लेंगे आरोही क्रम में रखने पर या आंकड़ों को आरोही क्रम में रखने पर, आरोही क्रम में रखने पर यहाँ पर लिख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए आरोही क्रम में रखेंगे तो सबसे छोटी संख्या देखिए क्या है, दस है, फिर बारह है और बारह देखिए कितनी बार आया है, तो बारह आया है तीन बार, तो यहाँ पर बारह तीन बार लिख लेंगे यहाँ पर बारह, और फिर देखिए तेरह भी है साथ में, तो यहाँ पर तेरह लिख लेंगे। तो इस प्रकार से देखिए जो बारह है जो तीन बार आया है और दस है वो एक बार आया है और जो तेरह है वो भी एक बार आया है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर नीचे फिर लिख लेंगे यहाँ, यहाँ बारह तीन बार आया है, तीन बार आया है, आया है, अतः बहुलक बराबर, अतः बहुलक बराबर क्या हो जाएगा, अतः बहुलक बराबर हो जाएगा बारह, और यही इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से बहुलक को किया जा सकता है, यानी कि बहुलक का मतलब होता है कि जो भी आंकड़े दिए हुए हैं उसमें कौन सा ऐसा पद है या कौन सी ऐसी संख्या है जो सबसे अधिक बार आई है, ये हमको विशेष रूप से ध्यान रखना है। इस तरीके से बहुलक बहुत ही आसानी से ज्ञात किया जा सकता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, निम्नलिखित बंटन का बहुलक याद कीजिए। तो देखिए इस प्रकार से पद दिए हों या कह लीजिए संख्याएं दी हुई हों और जो है उनकी बारंबारता दी हुई हो। तो देखिए बारंबारता का मतलब होता है कि कौन सी संख्या कितनी बार दी हुई है वही बारंबारता में लिखा जाता है। जैसे यहाँ पर अट्ठारह है तो ये क्या है, संख्या है, अट्ठारह संख्या है और ये कितनी बार दी गई है, तीन बार दी गई है, तो ये इसकी बारंबारता हो जाएगी। तो इस प्रकार से जो है यहाँ पर बारंबारता दी हुई होती है और यहाँ पर पद दिए होते हैं और इसमें देख करके हमको बताना रहता है कि बहुलक क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर अट्ठारह तीन बार आया है, बाईस जो है वो पाँच बार आया है, छब्बीस ग्यारह बार आया है और तीस जो है वो तीन बार आया है और चौंतीस है वो नौ बार आया है और अड़तीस जो है वो कितनी बार आया है, दो बार आया है। तो देखिए इसको कैसे करेंगे, तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम देखिए लिख लेंगे कि यहाँ सबसे अधिक बारंबारता किसकी है। देखिए यहाँ सबसे अधिक बारंबारता, सबसे अधिक बारंबारता देखिए क्या है, सबसे अधिक बारंबारता क्या है, ग्यारह है। यहाँ पर देखिए ग्यारह सबसे अधिक बारंबारता है और किसकी ये बारंबारता है, तो वो है छब्बीस की। तो यहाँ पर बहुलक क्या हो जाएगा, यहाँ पर बहुलक हो जाएगा छब्बीस। तो इस प्रकार से बहुलक बराबर छब्बीस हमारा आंसर आ जाएगा। देखिए यहाँ पर कुछ स्टूडेंट इस प्रकार से गलत कर देते हैं, यानी कि जैसे सबसे अधिक बारंबारता जो आ रही है, जैसे ग्यारह आ रहा है तो वही लिख देते हैं कि यही बहुलक होगा, यानी कि ग्यारह सबसे अधिक बार आ रहा है तो ग्यारह ही इसका क्या आ जाएगा, बहुलक आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो ये ग्यारह दिया हुआ है ये भी इसकी बारंबारता दी हुई है, यानी कि छब्बीस जो है वो ग्यारह बार आया हुआ है। तो यहाँ पर जो संख्या है वो क्या है, छब्बीस है। तो यहाँ पर बहुलक क्या हो जाएगा, छब्बीस हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस टाइप के क्वेश्चन करने रहते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं का समांतर माध्य क्या होगा। प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं का समांतर माध्य क्या होगा, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसीलिए इसको जो है इसमें शामिल कर लिए हैं, क्योंकि समांतर माध्य आप लोगों को पहले ही बता चुके हैं, लेकिन ये क्वेश्चन छूट गया था तो सोचे लास्ट में इसको पुनः बता देते हैं। देखिए प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं का समांतर माध्य क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं को लिख लेंगे।
तो देखिए अभाज्य का मतलब तो आप लोगों को पता ही होगा। देखिए अभाज्य का मतलब होता है कि जो संख्या स्वयं और एक के अलावा किसी अन्य संख्या से न कटे उन्हें कहते हैं अभाज्य संख्याएं। तो प्रथम पांच अभाज्य संख्याएं कौन सी हो जाएंगी उनको हमको लिखना है यहाँ पर। तो लिख लेंगे प्रथम पांच अभाज्य संख्याएं बराबर, अभाज्य संख्याएं बराबर। तो देखिए प्रथम पांच अभाज्य संख्याएं क्या हो जाएंगी, तो देखिए पहली संख्या हो जाएगी एक, और फिर दूसरी हो जाएगी देखिए तीन, और फिर देखिए जो है अगली क्या हो जाएगी तीन के बाद फिर पाँच, और फिर सात हो जाएगा, और फिर ग्यारह हो जाएगी, क्योंकि नौ जो है वो तीन से कट जाएगी, इसलिए जो है नौ अभाज्य संख्या नहीं होगी। देखिए यहाँ पर सबसे पहली जो है अभाज्य संख्या क्या हो जाएगी, एक हो जाएगी। यहाँ पर दो को भी शामिल कर लेंगे क्योंकि दो भी जो है सम संख्या तो जरूर है, लेकिन ये अभाज्य संख्या भी कही जाती है क्योंकि ये स्वयं और एक के अलावा किसी अन्य संख्या से नहीं कटती, इसलिए दो को भी इसमें शामिल करेंगे। तो यहाँ पर देखिए प्रथम पांच अभाज्य संख्याएं कहा गया, तो यहाँ पर लास्ट से जो है ग्यारह को हटा देंगे क्योंकि प्रथम पांच अभाज्य संख्या यहीं तक हो गई हैं। अब क्या करेंगे, अब इनका समांतर माध्य निकाल लेंगे। तो समांतर माध्य बराबर, समांतर माध्य बराबर, तो देखिए समांतर माध्य बराबर क्या होता है, पदों का योग बटे पदों की संख्या। तो यहाँ पर पदों का योग कर लेंगे और बटे देखिए इनकी संख्या कितनी है, पाँच है, तो यहाँ बटे में पाँच कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए तीन दो पाँच, पाँच पाँच दस और दस सात सत्रह एक अट्ठारह, यहाँ पर अट्ठारह बटे पाँच हो जाएगा। और जब पाँच से इसको भाग देंगे तो देखिए कितना हो जाएगा, पाँच तीन पंद्रह और यहाँ पर बचा कितना तीन और पाँच छक्का तीस, यानी पॉइंट लगाएंगे जीरो बढ़ाएंगे तो पाँच छक्का तीस हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए तीन पॉइंट छः हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से इस टाइप के क्वेश्चन आसानी से किए जा सकते हैं। देखिए ये क्वेश्चन जो है ये बुक में जो है गलत दिया हुआ है और उसी की वजह से यहाँ पर कंफ्यूजन में क्वेश्चन गलत हो गया, तो उसके लिए सॉरी। यहाँ पर इसको हम पुनः आप लोगों को लगा करके बता दे रहे हैं। देखिए यहाँ पर प्रथम पांच अभाज्य संख्याएं बुक में एक दो तीन पाँच और सात दी हुई हैं, लेकिन जो एक है वो ना तो अभाज्य संख्या है और ना तो भाज्य संख्या है, इसलिए यहाँ पर एक को इसमें शामिल नहीं किया जाएगा। इसलिए यहाँ पर प्रथम, प्रथम पांच अभाज्य संख्याएं कौन सी हो जाएंगी, प्रथम पांच अभाज्य संख्याएं अभाज्य संख्याएं देखिए क्या हो जाएंगी, दो हो जाएगी पहली और दूसरी तीन और फिर पाँच, सात और ग्यारह, ये प्रथम पांच अभाज्य संख्याएं हो जाएंगी। और फिर देखिए यहाँ पर समांतर माध्य ज्ञात कर लेंगे। समांतर माध्य बराबर, समांतर माध्य बराबर, तो देखिए अब इनका योग क्या होगा, दो प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस ग्यारह कर लेंगे और फिर बटे में पाँच कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, सात पाँच बारह और बारह तीन पंद्रह और पंद्रह सोलह सत्रह, सत्रह और ग्यारह कितना हो जाएगा, अट्ठाईस, सत्रह और ग्यारह कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। तो यहाँ पर अट्ठाईस बटे पाँच लिख लेंगे। अब अट्ठाईस को पाँच से भाग करेंगे तो देखिए कितना हो जाएगा, पाँच से भाग करेंगे तो पचहम पच्चीस और बचा यहाँ पर कितना, तीन बचा, तो यहाँ पर पाँच छक्का तीस हो जाएगा। तो यहाँ पर पाँच पॉइंट छः हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से जो है ये क्वेश्चन लगेगा और ये क्वेश्चन गलत है क्योंकि यहाँ पर एक इसमें शामिल नहीं किया जाएगा। यहाँ पर दो से अभाज्य संख्या शुरू होती हैं, यानी कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होती है। तो दो, तीन, पाँच, सात और ग्यारह हो जाएगा। फिर इनको जोड़ करके पाँच से भाग कर देंगे तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर दो क्वेश्चन दिए हुए हैं, दो चार छः तीन चार तीन और तीन, फिर चार चार सात दो, ये आंकड़े दिए हुए हैं। यहाँ पर देखिए ये तीन तीन अलग है, तो यहाँ पर देखिए ये आंकड़े दिए हुए हैं, इसमें से बहुलक हमको बताना है कि बहुलक क्या होगा। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाँच सात नौ आठ सात नौ सात सात तीन पाँच दो, इसमें हमको बताना है कि बहुलक क्या होगा। तो देखिए ये क्वेश्चन दोनों आप लोगों को जो है होमवर्क में करना है और इनके आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। तो आज के वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। दोस्तों यदि हमारा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और ये चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारे आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।